कक्षा ग्यारह के पॉइंट ऑफ व्यू से आज हम AP GP और इसकी एनसीईआरटी की प्रॉब्लम करेंगे। तो इसमें पहला चैप्टर 9.1 है इसका, और एनसीईआरटी के जो चैप्टर हैं उनके ही क्वेश्चन देखने हैं। और ये फर्स्ट चैप्टर है, इसमें एक से छः तक कहा गया है कि प्रत्येक के प्रथम पाँच पद लिखना है आपको। तो सीधा सीधा A N N S term given है सब में, और N equal to one two three four रख के हमें शुरू के जो पांच टर्म है उन्हें फाइंड करना है। तो N equal to one two three four five ये पुट करेंगे तो ए वन मिलेगा, A two, A three, A four, A five. N equal to one पे मिलेगा हमें वन इंटू थ्री, और टू पे मिलेगा two into two plus two यानी फोर, और थ्री पे होगा आपका फिफ्टीन, और फोर पे सिक्सटी फोर, ट्वेंटी फोर, और फाइव में आपको मिलेगा five into seven thirty five. तो ये पांच टर्म इस तरह से इजीली निकल आएंगे। और नेक्स्ट प्रॉब्लम है, इन सब में पाँच छः तक आपको बस यही करना है। तो इसमें N equal to one two three यहाँ भी रखेंगे तो ए वन आपको मिलेगा one upon one plus two, A two आप रहेगा two upon two plus one यानी one by three, two by three, और इस तरह ए फाइव तक हमें रखना है। फाइव पे मिलेगा five upon six. Third one है, इसमें आपको ए एन गिवन है टू की पावर एन, और इसमें वन टू थ्री रखेंगे तो two, two square, two cube, two की पावर फोर एंड टू की पावर फाइव, ये पांच टर्म हो जाएंगे। फोर्थ वन है, इसमें भी आपको यही करना है। वन पे आपको मिलेगा two into one minus three by six यानी minus one by six. Two पे मिलेगा two into two minus three upon six यानी वन बाई सिक्स प्लस का, और थ्री पे होगा थ्री अपॉन सिक्स यानी वन बाई टू। और फिफ्थ वन है, फिफ्थ में आपको यही यहाँ भी करना है। तो माइनस वन की पावर जब वन रखेंगे तो जीरो हो जाएगा और वन प्लस वन, और ये एक हुआ, और ये हो जाएगा आपका फाइव की पावर टू यानी ट्वेंटी फाइव होगा। टू पे ये मिलेगा माइनस वन की पावर टू माइनस वन और फाइव की पावर टू प्लस वन, तो minus one into one two five एक सौ पच्चीस होगा। थ्री रखेंगे तो माइनस वन का स्क्वायर और फाइव की पावर फोर, तो ये प्लस का छः सौ पच्चीस रहेगा। इस तरह पाँच का गुणा होता जाएगा और चिन्ह पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव ऐसे आएगा। ए फोर भी होगा आपका माइनस छः सौ पच्चीस गुणा पाँच। सिक्स है, इसमें भी वन टू थ्री रखना है आपको। वन रखने पे ये मिलेगा आपको छः बटे चार, और टू रखने में मिलेगा two into four plus five upon four, तो नाइन बाई टू हो जाएगा। तो इस तरह ये हो जाएंगे इजली। यानी इससे हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि कहीं भी आपको ए एन गिवन हो, कोई भी सीरीज हो, तो ए एन में या टी एन में, टी एन से भी डिनोट करते हैं, और टी एन गिवन हो या ए एन गिवन हो, हम n equal to one two three four रख के एन एथ टर्म से हम हमेशा first term, second term, third term find कर सकते हैं किसी भी ए पी के लिए, कोई भी सीरीज हो, ए पी हो, जी पी हो। इसमें आपको ये दिए गए जो पद हैं यहाँ इन्हें फाइंड करना है। तो ए एन आपको गिवन है फोर एन माइनस थ्री और ए सेवेंटीन फाइंड करना है, सत्रहवां पद और चौबीसवां। तो एक बार एन इक्वल टू सत्रह रखेंगे और अड़सठ माइनस थ्री सिक्सटी फाइव और इसी तरह ट्वेंटी फोर रख देंगे। एट्थ में भी आपको सेवन सातवां टर्म निकालना है, तो ए सेवन होगा सात स्क्वायर अपॉन टू की पावर सेवन, यानी उनचास अपॉन और थर्टी टू इंटू फोर, तो ये आपका आएगा फोर नाइन अपॉन एट और वन टू एट। इसी तरह नाइन्थ है, इसमें आपको एन एथ टर्म गिवन है, ए नाइन पूछा है, तो ए नाइन होगा माइनस वन की पावर नाइन माइनस वन और नाइन क्यू, तो माइनस वन की पावर एट प्लस हो जाएगा ये, और ये आएगा आपका इक्यासी गुणा नौ, तो सात सौ उनतीस हो जाएगा ये। और टेंथ में आपको बीसवां पद पूछा है, तो इसमें हम एन इक्वल टू बीस रख देंगे, तो ए ट्वेंटी मिलेगा बीस इंटू बीस माइनस टू बटे बीस प्लस थ्री, तो इधर आपका अठारह होगा, तो तीन सौ साठ बटे तेईस। इलेवेंथ में आपको इक्वेशन गिवन है, तो पहली वैल्यू दी है A one equal to three है और ए एन गिवन है आपको three A N minus one plus two, तो एन ग्रेटर देन वन है, इसका मतलब एन की वैल्यू हम यहाँ एन नेचुरल है और एन की वैल्यू हम वन ना ले पाएंगे, वो टू थ्री फोर होगा क्योंकि एन ग्रेटर देन वन है। इक्वालिटी लगी होती तो फिर वन से शुरू हो जाता, तो यहाँ वन टू थ्री फोर ये वैल्यू हम ले सकते हैं। ए वन इसलिए हमें गिवन है अलग से, तो हम टू से ही शुरुआत कर पाएंगे, तो एन इक्वल टू टू रखिए इसमें, तो ए टू मिलेगा three A one plus two और ए वन की वैल्यू थ्री गिवन है तो यहाँ पुट कर देंगे तो इलेवन आ जाएगा ये। इसी तरह हमें पांच टर्म निकालने हैं तो थ्री रख देंगे, ए थ्री होगा three A two plus two और ए टू हम फाइंड कर चुके हैं ऊपर इलेवन, तो ये थर्टी फाइव हो जाएगा। इसी तरह ए फोर, ए फोर होगा three A three plus two और ए थ्री है आपका थर्टी फाइव और प्लस टू। और ट्वेल्थ में भी आपको यही पांच टर्म लिखना है और यहाँ पे हम वैल्यू शुरू करेंगे एन इक्वल टू टू से ही, तो टू थ्री फोर ये हम यहाँ पर रख सकते हैं।
और ये इसका लास्ट क्वेश्चन है। इसमें हमें ए वन और ए टू दोनों वन गिवन है और ए एन इक्वेशन एक गिवन है, A N equal to A N minus one plus A N minus two और एन ग्रेटर देन टू है यहाँ पे, और इसके लिए एन ग्रेटर देन टू है इस सीरीज के लिए, तो हम यहाँ पे तो एन इक्वल टू थ्री ही रख पाएंगे। और हमें एन की वैल्यू जो यहाँ पे पूछी है value A N plus one बटे ए एन की, इसमें हम एन इक्वल टू वन से शुरू कर सकते हैं। इसके लिए N one two three four five given है, तो वन रखेंगे तो ये हो जाएगा ए टू बटे ए वन, टू रखेंगे इसी में तो ए थ्री बटे ए टू, ये वैल्यू हमें चाहिए। और ए अब इसके बाद थ्री रखेंगे तो A four upon A three, तो ए टू और ये ए वन दोनों वन वन है। ए थ्री हमें यहाँ से फाइंड करना होगा, एन इक्वल टू थ्री इसमें पुट करेंगे यहाँ पे, तो ए थ्री आपको मिलेगा A two plus A one, that is two, one one हो जाएगा, तो टू अपॉन वन। इसी तरह ए फोर के लिए एन इक्वल टू फोर रख देंगे यहाँ, और तीनों वैल्यू आपको आगे निकाल लेनी है इसकी आसानी से। अब नाइन पॉइंट टू में आते हैं, और नाइन पॉइंट टू में हम एक दिन ये क्वेश्चन आपको कर चुके हैं, तो हम सीधे इसके बाद टू के, नाइन पॉइंट टू के बाद नाइन पॉइंट थ्री में देखते हैं। थ्री में आपका जीपी है, और चलिए जीपी में बात करते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले इसके फार्मूला देख लेते हैं। तो जीपी होती है general A, A R, A R square, A R cube. ये जनरल जीपी है जिसका ए फर्स्ट टर्म होता है और आर सर्वानुपात है, कॉमन रेशियो, जो कि रेशियो समान वाला होता है तभी जीपी बनती है। और वहाँ पे डिफरेंस सेम होता है एपी में, और यहाँ पे रेशियो सेम होगा, इसी को बोलते हैं कॉमन रेशियो। तो इसमें एन एथ टर्म तो हम यहीं से जनरलाइज कर सकते हैं, ए आर की पावर वन है, यहाँ टू, यहाँ थ्री, यानी फोर टर्म में पावर थ्री है, फिफ्थ में होगी फोर, तो एन एथ में होगी एक कम यानी एन माइनस वन, ये एन एथ टर्म होता है। और लास्ट टर्म गिवन है तो यहाँ भी हम टी एन को एल लिख सकते हैं। इसके बाद सम ऑफ एन टर्म्स, तो इसके दो फॉर्मूले होते हैं, वैसे माइनस कॉमन लेके वो एक ही हैं, आप ऊपर नीचे माइनस कॉमन ले लेंगे तो इसी को ये लिख सकते हैं। चलिए अब सीधे क्वेश्चंस पे आते हैं। तो पहला क्वेश्चन है इस जीपी का, जीपी हमें गिवन है फाइव बाई टू ये, और five by two, five by four, five by eight, इसका ट्वेंटी एथ और एन एथ टर्म पूछा है। तो ए तो हो जाएगा आपका फाइव बाई टू और आर होगा फाइव बाई फोर में डिवाइड होगा फाइव बाई टू से, तो ये वन बाई टू आएगा। ए हो गया, आर हो गया। अब ट्वेंटी एथ टर्म होगा टी ट्वेंटी, ए आर की पावर नाइनटीन, तो फाइव बाई टू और वन बाई टू की पावर नाइनटीन, तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन टू की पावर ट्वेंटी।
अब नेक्स्ट है सेकंड, इसमें आपको गुणवत्ता श्रेणी का बारहवां पद और आठवां पद, बारहवां पद फाइंड करना है और आठवां पद दिया है वन नाइन टू और सर्वानुपात दो है। तो देखिए क्या क्या गिवन है, टी एट आपको दिया है वन नाइन टू और आर दिया है टू और ट्वेल्थ टर्म पूछा है तो हमें ए फाइंड करना होगा। तो टी एट को हम लिख सकते हैं ए आर की पावर सेवन, ये वन नाइन टू, तो ए हो जाएगा one nine two upon two की पावर सेवन, तो ये आपका हो जाएगा टू की power seven thirty two into four यानी एक सौ अट्ठाईस। तो वन नाइन टू बटे वन टू एट, ये कैंसिल भी हो जाएगा, are to है। तो अब हम यहाँ पे ट्वेल्थ टर्म निकाल सकते हैं। तो ट्वेल्थ टर्म होगा ए आर की पावर इलेवन, बारहवां पद पूछा है और आर आपका दो था, ए आया था one nine two upon one two eight और टू की पावर इलेवन। तो ऐसा कर सकते हैं हम, ये टू की पावर सेवन था तो यहाँ फोर बचेगा, वन नाइन टू और टू की पावर फोर, तो one nine two into sixteen भी हो जाएगा। थर्ड में आते हैं, थर्ड में फिफ्थ, एट्थ और इलेवेंथ टर्म दिया पी क्यू एस, तो P square equal to Q S prove करना है। तो जो गिवन है वो एक ही सीरीज के लिए है। तो सबसे पहले मान लीजिए फर्स्ट टर्म ए है और कॉमन रेशियो are है, तो फिफ्थ टर्म होगा ए आर की पावर फोर, ये गिवन है पी, और आठवां पद होगा ए आर की पावर सेवन, ये गिवन है क्यू, और ए आर की पावर टेन, ये गिवन है एस। अब आप इसको इस तरह सोचेंगे कि आपको P Q square equal to P S prove करना है, इसका मतलब ए आर हमें रिमूव कराना है। तीन इक्वेशन से हमें दो चीज़ों को विलुप्त करना है, क्योंकि विलुप्त करने के लिए एक इक्वेशन हमें एक्स्ट्रा चाहिए होती है। तो यहाँ से अगर आप सीधा देखना चाहें तो अगर मैं क्यू का स्क्वायर करूँ और इन दोनों का मल्टीप्लाई करूँ तो इक्वल आ रहा है, तो यहाँ से हम इजीली हटा लेंगे, यानी टू का हम वन और थ्री का मल्टीप्लाई कराएंगे तो वन और थ्री का मल्टीप्लाई से मिलेगा ए स्क्वायर are की power fourteen equal to P S. इसको हम लिख सकते हैं ए आर की पावर सेवन का होल स्क्वायर, तो ए आर की पावर सेवन है आपका क्यू, तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर बराबर P S. One two three के यूज से इसको आप इजीली निकाल लेंगे। अब फोर्थ में आते हैं। फोर्थ में आपको दिया है चौथा पद दूसरे पद का वर्ग है, this means T four equal to है टी टू स्क्वायर के, और फर्स्ट टर्म ए दिया है माइनस थ्री, सेवेंथ टर्म पूछा है टी सेवन, और ये होगा ए आर की पावर सिक्स। Are हमें यहाँ से फाइंड करना होगा, तो टी फोर होगा A R cube, T two होगा ए आर का स्क्वायर, तो अलग अलग स्क्वायर कर देंगे। अब यहाँ से ए इक्वल टू are हमें रिलेशन मिला, जब ए इक्वल टू are है तो फिर आर भी हो जाएगा माइनस थ्री, तो माइनस थ्री और माइनस थ्री की पावर सिक्स, तो फाइनल आंसर हो जाएगा माइनस थ्री की पावर सेवन, यानी नेगेटिव वैल्यू आएगी।
अब फिफ्थ में आपको टी एन दिया है, ये इसको हम एल भी कह सकते हैं, और A P G P A sorry G P given है तो ए आर और टी एन ज्ञात है, हमें सबसे एन निकालना है सभी क्वेश्चंस में। तो पहले वाले में A equal to two two हो जाएगा, और R equal to two root two upon two, तो ये आपका आएगा रूट टू। ए पता हो गया, आर पता होगा, तो अब हम कहेंगे जो वन टू एट है ये एनथ टर्म है, तो टी एन भी हमें दिया है, तो टी एन बराबर ए और आर की पावर एन माइनस वन, ये फार्मूला लगाएंगे। तो ये काट दीजिए यहाँ पे चौंसठ, और ये हो जाएगा टू की power n minus one by two, power का मल्टीप्लाई होगा, और ये टू की पावर सिक्स है, तो एन आपको मिल जाएगा थर्टीन। कोफिशिएंट कंपेयर करा देंगे पावर इसकी। और सी वाला भी देख लेते हैं, डी ए बी वाला आप कर सकते हैं, सी का हम कर देते हैं। तो सी में आपको ए इक्वल टू दिया एक बटे तीन, आर भी आएगा एक बटे तीन, तो वन अपॉन हमें टी एन यहाँ दिया one nine six eight three, और ये होगा ए और आर की पावर एन माइनस वन, तो इनका मल्टीप्लाई होके ये हो जाएगा वन बाई थ्री की पावर एन। अब हमें थ्री से डिवाइड करके इसके फैक्टर हमें करने होंगे। थ्री पे कितनी पावर है ये देख के यहाँ से हम फिर वैल्यू निकाल लेंगे। देखिए जो आपको गिवन है सम वो है one nine six eight three, इसमें तीन से डिवाइड करिए तो ये छः पाँच छः एक, फिर तीन से डिवाइड करिए तो दो एक और आठ सात, फिर यहाँ काटेंगे तो सेवन टू और नाइन, तो एक दो तीन, तो ये हो जाएगा आपका थ्री वन बाई थ्री की पावर सात सौ नौ है जो, ये भी आपको पता चल जाएगा। तो टोटल वैल्यू इसकी होगी टू फोर थ्री, ये आपका होता है थ्री की पावर फाइव, तो ये सिक्स हुआ सेवन नाइन एट, तो नाइन आ जाएगा एन की मान। सिक्स में आपको तीन संख्याएं दी हैं जो कि जीपी में है, तो जीपी की कंडीशन लगा सकते हैं आप सिंपली। और तीन राशियों के लिए अगर हम देखें ए बी सी, तीन क्वांटिटी अगर जीपी में है तो B upon A equal to C upon B, ये कॉमन रेशियो होगा और सेम होगा। तो यहाँ से हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कह सकते हैं B square equal to A C, यानी बीच का टर्म अगर तीन टर्म दिए हों तो बीच के टर्म का स्क्वायर शेष दो के गुणनफल के बराबर होता है। तो यहाँ मिलेगा एक्स स्क्वायर इक्वल टू, इनका मल्टीप्लाई कराइए two by seven minus seven by two, तो एक आएगा, तो x equal to plus minus one. Seventh में एक सात से दस तक आपको सब में दिए गए पदों तक जोड़ना है। तो पहला वाला है इसमें ए है माइनस सॉरी पॉइंट फिफ्टीन और बी है आर हो जाएगा आपका point zero fifteen upon पॉइंट वन फाइव, तो इधर ये आएगा आपका एक बटे दस। इसको हम सौ नीचे करें तो पाँच और ये हो जाएगा तीन बटे बीस। तो ट्वेंटी टर्म्स का हमें सम चाहिए, तो एस ट्वेंटी होगा A into one minus R की power n upon one minus R, तो three upon twenty one minus one by ten की पावर ट्वेंटी और one upon one minus ten. अब ये आराम से सॉल्व हो जाएगा। इसमें आपको एन पदों तक यहाँ दिख नहीं रहा है, सो मिसप्रिंट है शायद, एन पदों तक होगा। तो ए हो जाएगा आपका रूट सेवन और आर होगा root two one upon root seven, तो ये हो जाएगा आपका रूट थ्री। नाइन्थ में आपको एन पदों तक, एन पदों तक योग पूछा है, तो ए की वैल्यू वन है नाइन्थ में और आर है आपका माइनस ए और एन पदों तक जोड़ना है, तो A into one minus R की पावर एन, एन का मान यहाँ एन ही रहेगा अपॉन वन माइनस are, तो ये वन प्लस ए हो जाएगा। तो वन माइनस माइनस वन की power n upon one plus a. Tenth में आपको एक्स क्यू, तो ए हो जाएगा एक्स क्यू और आर हो जाएगा एक्स स्क्वायर, एन का मान एन है तो फार्मूला होगा A into one minus R की पावर एन, तो एक्स की power two n upon one minus R, in fact x square आएगा आर का मान, तो ये वैल्यू सम हो जाएगी इसकी। इलेवेंथ में आपको सिग्मा नोटेशन में दिया है और वो है सिग्मा के इक्वल टू वन से इलेवन टू प्लस थ्री की पावर के। तो जब इसमें सिग्मा ऑपरेट होगा तो हम ये इलेवन टर्म आएंगे, तो सबसे पहले के इक्वल टू वन रखेंगे, फिर के इक्वल टू टू रखेंगे पूरे में। इस तरह ग्यारह पद होंगे, तो दो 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 ग्यारह बार ऐड होगा, ये सभी में मिलेगा, तो ये ट्वेंटी टू हो जाएगा और इसमें ग्यारह पदों का योग लगा दीजिए, तो ए की वैल्यू थ्री है और आर की वैल्यू भी थ्री है, ए इंटू are की पावर एन माइनस वन बटे आर माइनस वन, एन की वैल्यू इलेवन रहेगी तो ये टू बचेगा। और अंदर इसका मल्टीप्लाई भी चाहें तो कर सकते हैं, तो थ्री की power twelve minus three upon two, ठीक है। ये एलसीएम लेके भी फोर फोर और इधर फोर वन ऐसा और सॉल्व कर सकते हैं, तो फोर वन प्लस थ्री की पावर ट्वेल्व अपॉन टू ऐसा भी लिख सकते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, इसमें तीन पदों का योग दिया है, एस थ्री गिवन है हमें थ्री नाइन अपॉन टेन और और इनका तीन पदों का जो गुणनफल है वो एक है। तो शुरू के तीन टर्म हम मान सकते हैं। जब भी तीन टर्मों का जिक्र हो तो आप ये तीन टर्म मानेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, A upon R A A R. इससे हमें फ़ायदा ये होगी कि एक वैल्यू डायरेक्ट निकल आएगी। ए आर से भी होगा लेकिन आप यहाँ से करेंगे तो एक वैल्यू आपको डायरेक्ट मिल जाएगी, क्योंकि ये भी जीपी में है। इससे हमें फ़ायदा ये होती है कि गुणा करने से आर कैंसिल होता है। जिस तरह ए पी में आप तीन टर्म मानते थे A minus D A A plus D, उस तरह यहाँ तीन ये मान सकते हैं। तो इनका गुणनफल हमें एक दिया है, तो यहाँ से हमें मिला ए क्यूब बराबर एक, यानी ए बराबर एक। और थ्री टर्म का सम भी दिया है, तो थ्री टर्म का जो सम होगा उसका मान होगा ए आर ए अपॉन are, सीधे इन्हीं को जोड़ दीजिए, plus R, A upon R A A R, और ये है आपका three nine upon ten. A equal to one रख देंगे यहाँ पे, तो क्वाड्रेटिक बनेगी, और वो क्वाड्रेटिक होगी वन रखने के बाद one plus R plus R square equal to three nine upon ten. अब ये क्वाड्रेटिक सॉल्व करेंगे तो दस आर स्क्वायर प्लस दस आर और माइनस टू नाइन। अब यहाँ से इजीली हम आर फाइंड कर सकते हैं। थर्टीन में आपको जीपी गिवन है, जिसका फर्स्ट टर्म ए है, सर्वानुपात है थ्री, और थ्री स्क्वायर अपॉन इसमें डिवाइड करेंगे तो ये भी थ्री आएगा, और ए भी थ्री है और आर भी थ्री है, और कितने पद लिए जाएं कि योग इतना हो जाए, तो माना एन पद लिए जाएं, हमें पदों की संख्या निकालनी है। माना एन पदों का योग 120 होगा, तो 120 बराबर ए आर घात एन माइनस वन बटे आर माइनस वन, हमें फाइंड करना है एन। तो ये 240 80 और ये हो जाएगा आपका इक्यासी, तो थ्री की power N equal to three की पावर फोर, तो एन आ जाएगा आपका फोर। अब आते हैं फोर्टीन में। फोर्टीन में कहा किसी गुणोत्तर श्रेणी के प्रथम तीन पदों का योगफल सिक्सटीन है, अगले तीन पदों का एक सौ अट्ठाईस है, तो गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद, सर्वानुपात और पदों एन पदों का योग बताइए। तो सबसे पहले मान लेंगे, माना प्रथम पद ए है और सर्वानुपात आर है, तो पहले तीन पद जोड़ेंगे अगर हम, तो यहाँ पे हमें वो वाले पद मानने से कोई फ़ायदा नहीं है, A upon R A A R, क्योंकि यहाँ पे गुणनफल आपको नहीं दिया गया है। तो आप सिंपली मानिए, तो शुरू के तीन पदों का योग होगा S three equal to A और आर की पावर Three upon R minus one, ये आपको गिवन है सिक्सटीन और अगले तीन पदों का योग है एक सौ अट्ठाईस। तो आप ऐसा भी कह सकते हैं कि अगले तीन पदों का इतना है तो हम ये कह सकते हैं कि तीन और तीन छः पदों का योग एक सौ अट्ठाईस प्लस सोलह होगा। तो छः पदों के योग को तोड़ने में थोड़ा सा हमें आसानी रहेगी। तो ये आपका हो जाएगा, अलग अलग भी हो जाएगा। इसको ऐड करेंगे तो फोर्टीन और ये आपका आएगा चार और ये दो, तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा ये। तो एस सिक्स का मान वन फोर होगा। तो देखिए इससे भी इक्वेशन बनाएंगे हम, तो छः पदों का योग आपका ये बनेगा और इसकी वैल्यू है वो एक सौ चौवालीस। अब हमें ए और आर फाइंड करना है, तो अगर हम यहाँ पे डिवाइड कर देंगे तो आर निकल आएगा। तो एक और दो, तो दो में हम एक का भाग देते हैं, तो ए आर की power six minus one R minus one और ये आएगा A R cube minus one और ये ऊपर जाएगा R minus one, one four four upon sixteen. R minus one cancel होगा, ए भी कैंसिल होगा, इधर स्क्वायर लगा दीजिए तो आर क्यूब प्लस वन बराबर नाइन, तो आर क्यूब बराबर आठ, तो आर आएगा आपका दो। और जब आर दो होगा तो वहाँ से हम निकाल लेंगे अब एन का मान। तो दो रखने पर देखिए एन कितना मिलेगा, ए मिल जाएगा यहाँ से हमें। दो रखेंगे तो ये आएगा ए और सात बटे एक बराबर सोलह, तो ये सोलह बटे सात हो जाएगा। और फिर एन पदों का योग भी ए आर आने के बाद आप कुछ भी निकाल सकते हैं एन पदों का, और जितने भी पदों का पूछा जाएगा। फिफ्टीन में आते हैं, फिफ्टीन में ए गिवन है पहला टर्म सात सौ उनतीस और प्रथम पद इतना और सातवां पद यहाँ गिवन नहीं है, वैसे सातवां पद दिया गया है यहाँ पर मिसप्रिंट है लगता है। तो ए प्लस ए आर की पावर सिक्स बराबर सातवां पद जो गिवन होगा वो ले लेंगे यहाँ पे, और यहाँ से ए रख के आर फाइंड करेंगे, फिर सात पदों का योग निकालेंगे। सिक्सटीन पे आते हैं, इसमें कहा है कि, कि एक गुणोत्तर श्रेणी ज्ञात करो जिसके पहले दो पदों का योग माइनस चार है तथा पांचवा पद तृतीय पद का चार गुना है। तो देखिए मैं ये मान लेता हूँ सीधे series A A R A R square general है, तो प्रथम दो पदों का योग माइनस फोर है, यानी ए प्लस ए आर ये प्रथम दो पद हैं, और पांचवा पद तृतीय पद का यानी टी फाइव बराबर है टी थ्री का चार गुना, तो ये होगा ए आर की पावर फोर और ये होगा A R square, A cancel होगा। अब वर्गमूल ले लीजिए तो R square equal to two R, तो आर बराबर टू आ जाएगा यहाँ से, आर इक्वल टू जीरो छोड़ देंगे तो आर इक्वल टू टू आएगा, और ये आप एक में रख दीजिए तो ये हो जाएगा आपका थ्री और ये है माइनस फोर, तो ए बराबर माइनस चार बटे तीन और आर बराबर दो। यहाँ से हमें जीपी ज्ञात हो जाएगी। इधर ए आर के मान रख देंगे तो गुणोत्तर श्रेणी होगी A, A R, A R square. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में। इसमें आपको चौथा, दसवां और सोलहवां पद दिया है। तो देखिए इक्वेशन क्या बनेंगी। ए आर क्यू दिया है एक्स, ए आर की पावर नाइन दिया है वाई और ए आर की पावर सिक्सटीन यानी पंद्रह आएगा यहाँ, और ये दिया है आपको जेड। तो आपको यहाँ भी देखा जाए तो ये जो शुरू में प्रॉब्लम थी, देखिए इसका हम मल्टीप्लाई करें तो ए स्क्वायर are की पावर एटीन है और इसके स्क्वायर के बराबर हो रहा है। हमें दिखाना है X Y Z G P में, यानी हम ये दिखाएंगे कि वाई स्क्वायर बराबर एक्स जेड एक रिलेशन यहाँ से मिल रहा है। अगर ये आएगा तो इसका मतलब ही होगा X Y Z G P में। तो हम यहाँ पे इजीली देख सकते हैं, अगर हम वाई का वर्ग कर दें तो वाई स्क्वायर आएगा ये, और यहाँ हम इनके गुणनफल के बराबर वैल्यू बिल्कुल रख सकते हैं, तो Y square equal to X Z हमें मिल जाएगा। एट्टीन में आते हैं और इस तरह की प्रॉब्लम का तरीका लगभग एक सा ही रहेगा। और यहाँ देखिए जो टर्म रिपीट हो रहे हैं वो eight, double eight, triple eight और चार बार एट, तो ऐसे के लिए तरीका आपका फिक्स है। तो सबसे पहला स्टेप है इसमें कि जो चीज़ रिपीट हो रही हो उसको कॉमन ले लीजिए। तो एट रिपीट हो रहा है तो एट को कॉमन लीजिए। कॉमन लेने के बाद आप नाइन से डिवाइड और मल्टीप्लाई करेंगे, और एन पदों का जो टर्म है वो हमेशा आपका चेक भी हो जाएगा एन इक्वल टू टू या थ्री लेके। तो इसके बाद हमें नाइन से डिवाइड करना है और मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि यहाँ हमें सीरीज बनानी होती है और सबके लिए तरीका ये फिक्स है। अब इनको बदलेंगे हम, इस तरह की जीपी बन जाए तो दस माइनस एक और ये होगा सौ माइनस एक और ये एक हज़ार माइनस एक, इस तरह सीरीज मिलेगी। और अब हम इसे अलग अलग जोड़ेंगे, और अगर हम दो पदों का यहाँ पे योग देखें तो दो पद जोड़ने पे आपका छियानवे आ रहा है। तो इस आंसर में हमें एन इक्वल टू टू रखने पे नाइन्टी सिक्स मिलना चाहिए, क्योंकि ये एन पदों का योग है। और एक के लिए चेक नहीं करेंगे, क्योंकि एक के लिए एक, एक का स्क्वायर भी एक है और क्यूब भी एक है, तो कभी-कभी दो ऑप्शन होते हैं, इसलिए आप दो से ही चेक करिए हमेशा। दो तीन आप कुछ भी ले सकते हैं। तो देखिए एट बाई नाइन और आपको एन पद जोड़ना है, तो एक सीरीज हो गई ये, और दूसरी वन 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 आपका एन बार जुड़ेगा तो ये माइनस एन हो जाएगा, और इसको जोड़ दीजिए दस पदों तक तो ये आपका ये आ जाएगा। और यही थोड़ा अब सॉल्व नहीं होगा तो बस यहीं पे छोड़ देंगे, माइनस एन करके यहाँ माइनस एन होगा।
इसमें two eight sixteen thirty two दो जीपी दिए हैं और इनकी गुणनफल से जो श्रेणी बन रही है उसका योग पूछा है। तो दो जीपी के गुणनफल से भी हमें जीपी मिलती है, ये आप ध्यान रखेंगे। और प्रूफ भी यहाँ पे आप इजीली कर लेंगे। देखिए संगत पदों का गुणा करना है, पहला पहले का और दूसरे दूसरे का, तो हमें मिलेगा इधर टू फाइव सिक्स और वन टू एट, यानी दो का भाग होता जा रहा है, और यहाँ आएगा सिक्सटी फोर। तो इससे भी जीपी बन रही है जो उसको जोड़ना है आपको, और ये पांच पद हैं, तो पांच पदों के योग का सूत्र होगा, यहाँ पे लगा देंगे। तो ए इंटू are की power five minus one upon R minus one, तो ए दो सौ छप्पन है और आर है आपका एक बटे दो। अब हम इसे माइनस माइनस कॉमन लेके प्लस करके सॉल्व कर लेंगे। बीस में आते हैं, इसमें आपको एक जीपी ये गिवन है और दूसरी कैपिटल के टर्म्स में गिवन है। तो कह रहा आप प्रूव करिए इससे जो जीपी बने, गुणनफल से जो जीपी बने, श्रेणी बनेगी वो भी जीपी होगी। तो देखिए संगत पदों का गुणा करेंगे यहाँ, A capital A small R capital R, ये गुणा होगा इनका आपस में। इसके बाद ये जीपी है कि नहीं ये चेक करने के लिए आप इसका कॉमन रेशियो अब आर वन मान लेंगे, क्योंकि आर यहाँ आ चुके हैं, तो आर वन होगा, इसमें हम इससे डिवाइड करेंगे, इनका गुणा है सबका, तो ये कैंसिल हो जाएगा। यानी इससे हमें ये निष्कर्ष निकल रहा कि अगर हम दो जीपी का आपस में गुणा करें संगत पदों का, तो जो श्रेणी प्राप्त होती है वो भी जीपी होगी और उसका सर्वानुपात भी उनके सर्वानुपातों के गुणनफल के बराबर होगा। ये निष्कर्ष आप निकाल सकते हैं कि दो संगत, दो जीपी के संगत पदों का गुणनफल भी जीपी देता है और उसका सर्वानुपात दोनों के सर्वानुपातों के गुणनफल के बराबर होगा। अब आते हैं इक्कीस में। इसमें ऐसे चार पद जिनका जो गुणोत्तर श्रेणी में हो, तीसरा पद प्रथम पद से नौ अधिक हो और दूसरा पद चौथे पद से अठारह अधिक हो। तो चलिए सबसे पहले मान लेते हैं कि प्रथम पद ए है और सर्वानुपात आर है, तो तीसरा पद प्रथम पद से नौ अधिक है, तो अगर हमें एन इक्वल करना है तो प्रथम में हमें नौ जोड़ना होगा, एक इक्वेशन हो गई। फिर दूसरा पद चौथे पद से अठारह अधिक है, तो टी टू इक्वल टू है टी फोर प्लस एटीन। ये दो इक्वेशन हमें दी गई हैं, तो इन दो इक्वेशन से हम ए और आर दो अननोन आसानी से फाइंड कर लेंगे। जब ए आर फाइंड हो जाएगा तो ये चार पद भी निकल आएंगे इसकी। चार पद आप ये मान लेंगे A, A R, A R square, A R cube. A R हमें चाहिए तो इसके लिए ये दो इक्वेशन गिवन है। तो देखिए कैलकुलेशन, कैलकुलेशन में यहाँ ये ध्यान देना है कि डिवाइड करना है और इस तरह डिवाइड करना है कि आर वाला टर्म एक तरफ हो और कांस्टेंट टर्म दूसरी तरफ हो। तो देखिए कैलकुलेशन में A R square equal to होगा, प्रथम पद क्या होता है ए, तो इसको आप पहले पक्षांतर कर लेंगे तो ये बनेगी आपकी इक्वेशन थ्री और फोर इसी तरह आएगी यहाँ से टी टू होगा ए आर और ये होगा ए आर क्यू, ये आपका एट्टीन। अब हम डिवाइड कर देंगे इन दोनों का अगर, तो ए कैंसिल होके आर निकल आएगा, फिर आर किसी एक में रख देंगे तो दोनों चीज़ें आ जाएंगी। बाईसवें क्वेश्चन में आते हैं। बाईसवें में पीमा क्यूमा आरमा पद दिया है ए बी सी का, तो कह रहे हैं प्रूव करिए ये। तो ऐसे क्वेश्चंस में जनरली कैलकुलेशन होती है और तो देखिए कैलकुलेशन देख लेते हैं। तो माना जीपी एक ही है, माना जीपी का प्रथम पद ए है और सर्वानुपात आर है। तो इसमें हमें पहले इक्वेशन बना लेनी है। अब एक चीज़ और ध्यान देंगे कि प्रथम पद आप यहाँ पे कैपिटल ए मानेंगे क्योंकि ये स्मॉल ए यहाँ पे आ चुका है, उसी तरह कैपिटल आर मानेंगे तो यहाँ पे कैपिटल ए और कैपिटल आर ही मान लीजिए क्योंकि यहाँ कंफ्यूजन हो सकता है। तो चलिए अब होगा पीवा पद, तो ये होगा आपका ए आर की पावर पी माइनस वन, फिर होगा ए आर की पावर क्यू माइनस वन और ए आर की पावर आर माइनस वन। अब हमें ए बी सी यहाँ से ज्ञात हो गए और ये स्मॉल ए बी सी के मान सीधे लेफ्ट हैंड साइड में रखेंगे। तो देखिए और सभी के पावर में फिर जीरो आ जाएगा। देखिए तो लेफ्ट हैंड साइड होगी ए का मान है ए आर की पावर पी माइनस वन और बी की वैल्यू है ए आर की पावर क्यू माइनस वन और सी है ए आर की पावर आर माइनस वन और पावर ये, तो ए की पावर अलग कर लेंगे और आर की पावर अलग कर लेंगे। तो ए आएगा Q minus R, R minus P और पी माइनस क्यू। इसी तरह आर की पावर जो आएंगी वो भी कैंसिल होकर जीरो आएंगी, तो लास्ट में ए की पावर जीरो आर की पावर जीरो मिलेगा और इसका मतलब होगा कि मान इसका एक है। ट्वेंटी थ्री, ये भी प्रॉब्लम अच्छी है और इसको कई बार पूछा गया है। तो किसी गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम और एनवां पद क्रमशः इतना है, पी एन पदों का गुणनफल है, तो सिद्ध करो पी स्क्वायर बराबर ए एन की पावर बी। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो नेक्स्ट में देखेंगे।